रासायनिक शब्द समीकरण संतुलित करना, कि अगर कोई रासायनिक समीकरण शब्दों के रूप में लिखी है तो उसे किस प्रकार से हम संतुलित करेंगे। तो रासायनिक समीकरण संतुलित करने के लिए सबसे पहले देखिए यहाँ लिखा है hydrogen plus chlorine, hydrogen chloride. तो हमें क्या करना चाहिए कि आ, सिंपली अगर हमें पता है उसके बारे में तो बहुत ही अच्छी बात है। जैसे हाइड्रोजन यहाँ पर गैस है, क्लोरीन भी गैस है, तो H2 हो जाएगा या Cl2 हो जाएगा। अगर हमें हाइड्रोजन क्लोराइड के बारे में नहीं पता है तो हमें क्या करना चाहिए, संयोजकता से उसके बारे में पता करना चाहिए। जिससे हाइड्रोजन की संयोजकता यहाँ देखिए, इस जगह आइए आप, यहाँ पर ये यहाँ से यहाँ ये देखिए आप, हाइड्रोजन की संयोजकता कितनी है, वन प्लस, क्लोरीन की है वन माइनस, ठीक है, एक एक संयोजकता होती है दोनों की, ठीक है। अब ये धनात्मक ऋणात्मक मैं बोल रहा हूँ तो हाइड्रोजन की वन प्लस और क्लोरीन की वन माइनस। देखिए आप, तो ये अगर क्लास मल्टीप्लाई करते हैं तो फार्मूला बनाने के लिए, तो देखिए ये वन एच वन हुआ और ये सी एल वन हुआ, मतलब ये एच सी एल बन गया। इस तरीके से क्रॉस मल्टीप्लाई करना है आपको, तो ये हो गया एच और ये हो गया सी एल, तो ये एच सी एल बन जाएगा हाइड्रोजन क्लोराइड। तो अब यहाँ से आपका देखिए हाइड्रोजन और क्लोरीन, तो H two plus C L two और ये एच सी एल बन रहा है। लेकिन आप देख रहे हैं कि यहाँ पर जो आ, कोई भी रासायनिक समीकरण होती है तो उसके तीर के निशान के दोनों तरफ जितने भी तत्व होते हैं उनके परमाणुओं की संख्या समान होना चाहिए। तो यहाँ हाइड्रोजन दो है, यहाँ हाइड्रोजन एच सी एल में एक है, तो यहाँ दो का मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ बैलेंस हो जाएगा, क्योंकि क्लोरीन भी दो है और यहाँ सी एल भी आपका, ये क्लोरीन भी कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो इस तरीके से ये रासायनिक समीकरण संतुलित की जा सकती है। तो पहले तो हमें उसको सूत्र रूप में लिखना पड़ेगा, मतलब यौगिक के रूप में लिखना पड़ेगा, और देन आफ्टर हमको उसको संतुलित करना पड़ेगा। जैसे यहाँ barium chloride plus aluminium sulphate, barium sulphate plus aluminium chloride लिखा है, तो आ, सबसे पहले हमें बेरियम क्लोराइड के बारे में पता होना चाहिए, एल्यूमिनियम सल्फेट के बारे में पता होना चाहिए, बेरियम सल्फेट के बारे में, एल्यूमिनियम क्लोराइड के बारे में। तो सब इसका इनके जो सूत्र है वो हम संयोजकता से निकाल सकते हैं। क्लास नाइन्थ में हमने बहुत अच्छे से इसको किया था। जैसे देखिए बेरियम क्लोराइड के पास के लिए आते हैं, तो देखिए बेरियम के लिए संयोजकता कितनी है, ये हो गया टू प्लस, और क्लोरीन की है वन माइनस, ठीक है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, अभी क्लोरीन की तो अभी लिखी थी ना हमने वन माइनस, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो ये हो गया, देखिए तो ये हो गया बेरियम बी ए वन और सी एल टू, तो ये हो गया B A C L two, हो गया कि नहीं B A C L two. देखिए फिर से बेरियम की टू, क्लोरीन की वन, ठीक है, तो क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए तो B A one C L two, मतलब B A C L two हो गया, ठीक है। अब एल्यूमिनियम सल्फेट के लिए लीजिए, तो एल्यूमिनियम की कितनी है थ्री, सल्फेट की दो, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए तो ये हो जाएगा ए एल टू और एस ओ फोर थ्री, मतलब S O four whole thrice. तो देखिए A L two S O four whole thrice, देखिए फिर से एल्यूमिनियम की थ्री, सल्फेट की टू, क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए A L two S O four whole thrice. देखिए बेरियम सल्फेट में देखिए बेरियम की कितनी है टू प्लस, अभी हाल लिखा था हमने बेरियम क्लोराइड में, तो ये बेरियम की टू और सल्फेट की अभी लिखा हमने एल्यूमिनियम सल्फेट में टू, तो सल्फेट की टू, ठीक है। तो ये देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए B A two S O four two, ठीक है, तो दो से दो का डिवीज़न हो रहा है। अगर समान संख्या है तो उनको आप इस तरह से, अगर यहाँ दो या दो या दो या तीन या तीन लिखा हो तो फिर उसको भाग लगाकर वन वन बना लीजिए, तो ये वन और वन हो गया। तो देखिए B A S O four, B A one S O four one, तो ये हो गया B A S O four, ठीक है ना। या आप यूँ भी कह सकते थे B A two S O four two, फिर टू से टू को डिवाइड कर दीजिए तो ये हो जाएगा B A S O four, तो ये बेरियम सल्फेट हो गया। अब एल्यूमिनियम क्लोराइड, एल्यूमिनियम की अभी लिखी हमने थ्री, क्लोरीन की वन, तो देखिए A L one C L three, मतलब ये हो गया A L C L three. तो अब सबके बारे में हम लिख पाएंगे फार्मूलाज। तो देखिए बेरियम सल्फेट के लिए क्या लिखेंगे और बेरियम क्लोराइड के लिए क्या लिखेंगे, एल्यूमिनियम सल्फेट के लिए क्या लिखेंगे, एल्यूमिनियम क्लोराइड के लिए क्या लिखेंगे। तो सबसे पहले देखिए बेरियम क्लोराइड के लिए, तो बेरियम क्लोराइड के लिए देखिए बी ए, ये देखिए बी ए और ये सी एल टू, ठीक है ना, ये बी ए का टू, सी एल का वन, क्रॉस कर दीजिए, बी ए सी एल टू, ये बेरियम क्लोराइड। एल्यूमिनियम सल्फेट देखिए ए एल के लिए कितनी थी संयोजकता, तीन, सल्फेट के लिए दो, तो ये देखिए A L two S O four whole thrice, A L two S O four whole thrice. फिर अगला क्या है, बेरियम सल्फेट, ये देखिए बेरियम की कितनी टू, सल्फेट की भी टू, तो ये हो गया टू से टू का डिवीजन वन वन हो गया है, तो B A one S O four one, तो ये हो गया B S O four. Aluminium chloride, aluminium chloride, तो एल्यूमिनियम की थ्री, क्लोरीन की one, cross multiply A L one C L three, तो ये हो गया A L C L three. अब बैलेंस करना है। अब बैलेंस करने के तो बहुत सारे रास्ते हैं। अगर आप यहाँ, यहाँ से अगर देख लेते हैं कि मेरे पास क्लोरीन, अ, दो है और यहाँ क्लोरीन कितना है, तीन है, तब भी आप बैलेंस कर पाएंगे। अगर आप यहाँ देख लेंगे मेरे पास एल्यूमिनियम टू है, यहाँ एल्यूमिनियम एक ही है, तब भी आप बैलेंस कर पाएंगे। मतलब हिट एंड ट्रायल में आप कहीं भी जो इनबैलेंस देखते हैं तो वहाँ से आप उसको शुरू कर सकते हैं बैलेंस में। जैसे सी एल टू और सी एल थ्री, तो यहाँ अगर मैं तीन का गुणा कर देता हूँ तो ये सी एल छः हो जाएगा, और यहाँ अगर मैं दो का गुणा कर देता हूँ आगे की तरफ, है ना, तो ये सी एल छः हो जाएगा। अब इस फार्मूला को हमें नहीं छेड़ना है, हमें सिर्फ इसमें आगे की ओर जो है, अ, अपने अंक लिखना है वन टू थ्री फोर फाइव। तो देखिए यहाँ पर देखिए सी एल टू और यहाँ सी एल थ्री, यहाँ मैं तीन का गुणा करूँगा तो सी एल सिक्स क्लोरीन छः होगा, और यहाँ भी तीन का गुणा, दो का गुणा करूँगा तो सी एल छः होगा। मतलब तीर के निशान की तरफ दोनों तत्व जो दोनों तरफ जो जितने भी तत्व हैं उनके परमाणुओं की संख्या क्या होना चाहिए, समान होना चाहिए। तो देखिए मैं तीन का गुणा कर देता हूँ तो ये thrice B A C L two और ये L two S O four whole thrice को मैंने कुछ नहीं किया, बी एस ओ फोर को भी कुछ नहीं किया, twice A L C L three, ताकि मैं क्लोरीन को, आ, बराबर बराबर कर सकूँ, तो मैंने कर दिया। अब क्लोरीन के बराबर करने से एक काम और हुआ, मेरा एल्यूमिनियम भी बराबर हो गया। देखिए ए एल यहाँ दो हो गया और यहाँ भी ए एल दो हो गया, तो मेरा ये वाला काम भी हो गया। लेकिन अभी भी ये इक्वेशन बैलेंस नहीं हुई। क्यों नहीं हुई बैलेंस? कि यहाँ बेरियम तीन हो गया है और यहाँ बेरियम मेरे पास कितना है, एक है। तो मैं अब इस बेरियम को भी बैलेंस कर लेता हूँ। तो ठीक है, मैं यहाँ तीन का गुणा करता हूँ। तो देखिए अब, अब मैं क्या करता हूँ, देखिए तो thrice B A C L two plus A L two S O four whole thrice, thrice B A S O four plus twice A L C L three. अब यहाँ ध्यान से देखिए कि मेरे पास बेरियम भी तीन हो गया, यहाँ बेरियम तीन हो गया। अब ये, ये एस ओ फोर में देखना जरा, यहाँ एस ओ फोर में, तो यहाँ सल्फर एस ओ फोर में देखिए सल्फर तीन हो गया है और ऑक्सीजन जो है वो बारह हो गया है, चार तिया बारह। यहाँ भी देखिए सल्फर तीन है और ऑक्सीजन बारह अपने आप हो गया है। तो फिर ऐसे में जो है ये दोनों, ये देखिए ये तो पहले से ही था और ये अपने आप हो गया, तो मेरी इक्वेशन अब पूरी तरह से बैलेंस है। तो ये हिट एंड ट्रायल मेथड से इस तरीके से फिर आपको इक्वेशन को बैलेंस करना है। अब ये जैसे कुछ बहुत सरल एग्जाम्पल भी है, जैसे हम जानते हैं कि सोडियम को जो है एन ए हम बोलते हैं, जल को एच टू ओ बोलते हैं, है ना, सोडियम हाइड्रोक्साइड को एन ए ओ एच बोलते हैं, हाइड्रोजन को एच टू बोलते हैं। तो ये इसके लिए आप ये संयोजकता से आपको इतना करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ये बहुत ही सिंपली आप फटाफट फटाफट बोल पाएंगे। तो N A plus H two O, N A O H plus H two. अब यहाँ भी बैलेंस करने की अगर ज़रूरत पड़े तो आप देखिए ध्यान से कि कैसे बैलेंस करेंगे। तो यहाँ देखिए हाइड्रोजन कितना है, दो है, यहाँ हाइड्रोजन एक है और यहाँ दो है, तो ये तीन बन गए। तो यहाँ अगर दो का गुणा कर दे तो हमारा काम हो जाएगा। तो दो का गुणा करके देख लेते हैं इस जगह कितना क्या हो जाता है, देखते हैं। तो हो गया N A plus two H two O. अभी देखिए यहाँ एक्चुअली दोनों एक साथ भी कर सकते थे, जैसे यहाँ आपने दो का गुणा किया है ना, तो ये आप हाइड्रोजन को बैलेंस करके देख लीजिए तब काम बन जाएगा आपका। यहाँ दो का गुणा कर रहे हैं ना आप, तो देखिए हाइड्रोजन यहाँ कितना है, दो है, और यहाँ हाइड्रोजन एक और दो तीन हो रहे हैं। तो अगर यहाँ दो का गुणा करते हैं तो हाइड्रोजन दो यहाँ और दो यहाँ चार हो जाएंगे, तो यहाँ भी दो का गुणा कर लीजिएगा, तो यहाँ हाइड्रोजन यहाँ भी चार हो जाएंगे, तो ये आपका हो जाएगा। देखिए तो ये दो का यहाँ क्यों किया, हाइड्रोजन को एक्चुअली बैलेंस करने जा रहे हैं, तो आप हाइड्रोजन यहाँ दो है, यहाँ एक और यहाँ दो तीन हो गए, तो यहाँ अगर दो का गुणा करते हैं तो हाइड्रोजन आपकी चार बन जाएगी, तो यहाँ भी दो का गुणा कर दीजिए, ये भी चार हो जाएगी। लेकिन क्या अभी ये बैलेंस हो गई है? नहीं हुई, क्योंकि यहाँ सोडियम कितना है, दो है, और यहाँ सोडियम कितना है, एक है। तो आप सोडियम अब यहाँ दो का गुणा कर दीजिए, फिर देखते हैं हुई कि नहीं। तो देखिए twice N A plus two H two O, twice N A O H plus H two. Actually ये इसी तरीके से सोचते हैं हिट एंड ट्रायल में। तो अब देखिए यहाँ आपके पास क्या हो गया, देखिए सोडियम दो, ये सोडियम दो, ठीक है, हाइड्रोजन कितने हो गए चार, यहाँ देखिए दो हाइड्रोजन यहाँ, दो हाइड्रोजन यहाँ, चार हो गए। ऑक्सीजन कितने यहाँ पे दो है, यहाँ ऑक्सीजन कितने दो है, मतलब ये हमारी इक्वेशन क्या हो गई, ये हमारी इक्वेशन हो गई बैलेंस। तो हम इसको संतुलित रासायनिक समीकरण कह सकते हैं। तो इस तरीके से शब्द समीकरणों को हम संतुलित रासायनिक समीकरण के रूप में लिख सकते हैं। धन्यवाद।